हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपने स्कूल का जो एप्लीकेशन है उसमें रजिस्टर कर सकते हैं। उसके लिए आपका स्कूल का एप्लीकेशन जो है वो आपको ओपन करना पड़ेगा। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद इस तरीके से आपको अपने स्कूल का लोगो और नाम जो है वो दिखेगा और उसके एकदम नीचे एक मोबाइल नंबर का बटन दिखेगा जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको वो मोबाइल नंबर एंटर करना है जो आपने स्कूल में दिया हुआ है। अगर स्कूल में आपके मदर का नंबर है तो यहाँ आपके मदर का नंबर आप एंटर करेंगे और अगर स्कूल में आपके फादर का नंबर है तो यहाँ पे आप अपने फादर का नंबर एंटर करेंगे। तो यहाँ हम मोबाइल नंबर जो है वो एंटर कर देते हैं। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद इस मोबाइल नंबर पे एक छः डिजिट का ओटीपी आपको रिसीव हुआ होगा, जो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर ओटीपी वाले जगह पे एंटर करना है। अगर ये नंबर आपके पेरेंट्स का है और वो काम पे गए हुए हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको बस उनसे जो ये छः डिजिट का ओटीपी आया होगा वो लेके यहाँ एंटर ओटीपी वाले जगह पे एंटर करना है। तो ओटीपी जो है वो हम एंटर कर देते हैं। ओटीपी एंटर करने के बाद जो वेरीफाई का बटन है आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। वेरीफाई के बटन के ऊपर क्लिक करते ही इस तरीके से आपका एक पेज ओपन होगा जहाँ पे आपको पिन सेट करने को बोला जाएगा। बच्चों, यहाँ पे आपको ये कोई ऐसा पिन सेट करना है जो आपको लंबे समय तक याद रहे, क्योंकि ये पिन आपका पासवर्ड बन जाता है। तो कोई ऐसा पिन सेट कीजिएगा जो आपको लंबे समय तक याद रहे और उसको कंफर्म करने के लिए जो सेट का बटन है आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो फिल करनी होगी। यहाँ पे स्टूडेंट का फुल नेम जो है वो आपको एंटर करना है। अगर एक से ज़्यादा बच्चों के लिए स्कूल में ये नंबर दिया गया है तो इस तरीके से स्लैश करके आप दोनों बच्चों का या तीनों बच्चों का नंबर, नाम जो है वो एंटर कर सकते हैं। ये खाली तभी एंटर कीजिएगा जब स्कूल में दोनों या तीनों सिबलिंग्स के लिए सेम नंबर दिया गया हो। यहाँ ईमेल एड्रेस में आप या तो अपने बच्चे का ईमेल एड्रेस एंटर कर सकते हैं या फिर एज अ पेरेंट अपना भी कर सकते हैं। बर्थ डेट में आप बच्चे का बर्थ डेट एंटर करेंगे। रेफरल कोड जो है वो आपको ब्लैंक रखना है, उसमें आपको कुछ भी एंटर नहीं करना है। जेंडर में स्टूडेंट का जेंडर सिलेक्ट कर देंगे। आर यू अ टीचर में बाय डिफ़ॉल्ट आप नो रखेंगे। I accept to terms and conditions के बॉक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद जो लेट्स रोल का बटन है आपको वो सिलेक्ट करना है। लेट्स रोल के ऊपर क्लिक करने के बाद जो ये नेक्स्ट पेज आपका ओपन होता है वहाँ पे जो स्किप का बटन आपको शो होगा वो आपको सिलेक्ट करना है। बच्चों याद रखिए कि ये इन्फॉर्मेशन जो है आपको फिल नहीं करनी है, आपको सिंपली स्किप का जो बटन है उसके ऊपर क्लिक कर देना है।
ये करने के बाद जो पहला पेज आपका होम में ओपन होता है वो आपके स्कूल का पेज होता है। अब यहाँ पे स्कूल के तरफ से अगर कोई इन्फॉर्मेशन भेजा जाएगा तभी आपको शो होगा। जब तक स्कूल को इन्फॉर्मेशन इस पेज पे नहीं भेजती है तब तक आपको नो रिकॉर्ड फाउंड करके ही शो होगा। यहाँ पे होम के बाजू में जो एकेडमिक्स का बटन है आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। जब आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आपको उन सारे बच्चों का नाम व्यू हो जाएगा जिनके लिए स्कूल में ये नंबर दिया गया है। तो यहाँ से आपको पता चल रहा है कि खाली एक ही स्टूडेंट, डमी स्टूडेंट जो है उसके लिए ये नंबर दिया गया है। अगर डमी स्टूडेंट के साथ उनके सिबलिंग्स के लिए भी ये सेम नंबर दिया गया होता स्कूल में तो यहाँ पे उनके सिबलिंग्स का नाम भी आपको शो होता। अब यहाँ से आप जिस भी बच्चे का नाम सिलेक्ट करते हैं उस बच्चे का प्रोफाइल जो है वो ओपन हो जाता है। दोबारा से प्रोफाइल सिलेक्ट करने के लिए जो नाम के बाजू में ये बटन है, ये जो बटन आपको दिख रहा है नाम के एकदम बाजू में, वो बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते ही दोबारा से आपको प्रोफाइल सिलेक्शन वाले पेज के ऊपर पहुँच जाते हैं, जहाँ पे सिबलिंग्स के नाम के बीच में आप सिलेक्ट करते हैं। जिस भी स्टूडेंट का आप नाम सिलेक्ट करेंगे उनके असाइनमेंट्स, उनके क्लासेस के लिंक्स, उनके नोट्स या वीडियोस जो टीचर्स ने भेजे हैं, उनके क्लास के लिए जो भी ये भेजा गया है उनके लिए वो आपको व्यू होगा। तो इस तरीके से बच्चों आपको एप्लीकेशन में रजिस्टर करना है।